राधे राधे एवरिवन मैं मीनाक्षी स्वागत करते हूँ आप सभी का ज्यान अनुसार में तो दोस्तों आज मैं बात करने वाली हूँ अक्षयत रतिया दोहजार चौबिस के बारे में अक्षयत रतिया का पर्फ जो कि बहुत महतुपूर्ण होता है जैसे दिपावली होत इसमें 10 माई को मनाया जाएगा और देखे अक्षयत रतिया जो है वो विशेश इसलिए भी हो जाती है क्योंकि इस दिन की की गई खरीददारी व्रद्धी कराती है और इसलिए आज के दिन विशेश चीजें लाई जाती है तो अगर आप सोना या चान्दी घर पर लेकर आ जाओंगी जिने अक्षयत रतिया पर कर लेने से मातलक्षमी की क्रपा सदैव आप पर बनी रहती है और इसके साथी आप स्क्रीन पर अक्षयत रतिया की पूजा विधी भी देखते जाए तो देखिए बैसाक मास के शुक्लपक्ष की तरतिया तिथी को अक्षयत रतिया का पर मनाया जाता है, आक्षेत्रतिया को आखा तीज, धन तीज, अक्ति पूजा जैसे नामों से भी जाना जाता है, और इस दिन स्नान, दान, जब, तप, शाद और अनुष्ठान करने का बहुत अधिक महत्व है, मानेता है कि इस दिन किये गए दान पुनने का फल अक्षे होत है, यानि कभी समाप्त नहीं होता, और इस दिन देखिए गंगा में स्नान करने का बहुत अधिक महत्व है, तो अगर आप गंगा में स्नान ना भी कर पाएं, तो अपने घर में स्नान के जल में ही थोड़ा सा गंगा जल उसमें मिला ले, तो देखिए सबसे पहले तो मैं आ अक्षे तरतिया के समान कोई तिती नहीं होती, और अक्षे तरतिया का महत्व इसलिए और बढ़ जाता है, क्योंकि त्रेता युक का आरंब भी इसी दिन से हुआ था, और अक्षे तरतिया के दिन ही परश्राम जैनती मनाई जाती है, है ग्रिव अफतार भी इसी दिन और अक्षे तरतिया के साथ अक्षे तरतिया अपने आप में ही बहुत विशेश हो जाती है, तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि हमें ऐसे कौन से वह पांच कारे हैं, जो अक्षे तरतिया पर अवश्य करने चाहिए, मातालक्ष्मी की स्थाई निवास के लिए, तो देखि सबसे पहली चीज अक्षे तरतिया की तिथी पर सोना चान्दी खरीदने का विशेश महत्व है क्योंकि ऐसा माना जाता है कि महंगी धातू खरीदने से घर में व्रद्धी बरकत होती है और तो अगर आप सोना चान्दी खरीदने में सक्षम ना हो तब देखिए आप क्या करें थोड़ी सी चने की दाल और ये जो दोनों अनाज हैं ये सोने के समान माने गए हैं तो चाहें आप 5-5 रुपए की दोनों चीज़ें लेकर घर में आएं उनने लेकर जरूर आएं अब दे टीन पात्र लेकर आने हैं और तीनोपात्रों में आपको स्वास्थिक बना लेना है और देखी तीनो पात्रों में अक्षद्रतिया के दिन एक में दाल एक में चावल एक Voilà Bill और जो हमारी घर की बरकत है, हमारी घर की वरद्धी है, वो रसोई घर से काफी हद तक जुड़ी होती है, और देखे इन तीन पात्रों में जिसमें आप दाल चावल रखेंगे, उन्हें समाप्त ना होने दे पूरे वर्च बर उसमें थोड़ा थोड़ा भढ़ते रहें, पूरी रात्री जलना चाहिए, सुबह तक इस दीपक को, और अगर ना हो तो नॉर्मल जो घी मिल जाए आपको, उससे आप ये दीपक प्रजुलित कर सकते हैं, और इतना भी ना हो, तो आप तिल के तेल का भी दीपक जला सकते हैं, और चौती चीज, आपको अक्षयत रति अंधियरे में रोशनी फैलाना, और जब तक सूरदेव की किर्णे प्रत्वी पर विद्दमान रहती हैं, तब तक दीपदान का कोई मतलब नहीं बनता, और इसके साथ ही देखिए, आपको पांचवी चीज में बता दू, माता लक्ष्मी जिन जिन चीजों से प्रसन होती ह वो कारे आपको जरूर करने हैं, जैसे माता लक्ष्मी को साफ सफाई अति प्री है, सजावाट अति प्री है, और खुश्बू प्री है, तो आप अपने घर में साफ सफाई रखें, कोशिश करें थोड़ा सजा लें घर को, जादा ना हो तो में गेट के आगे आप रंगोल का घड़ा जो है, यानि जल पातर के दान का बहुत अधिक महत्व होता है अक्ष्यत्रतिय पर, तो आप कम से कम इतने घड़े का दान करें, इतने बड़े घड़े का, जो किसी के प्रियोग में आए, और इसके साथ अगर आप कर सकते हैं, तो कनकधारा स्त्रोत, लक्ष्मी स्त्रोत, विश्टू सहस्त्र नाम, इन में से कोई भी पाट आप थोड़ा समय निकाल कर माता लक्ष्मी के सामने बैठ कर इनका पठान आवाश्य करें, तो इस तरह से मैंने कुल 6-7 कारे आपको बताए हैं, इन में से जो भी आपको 5 कारे ठीक लगें, वो आप अक्ष्यत कर दो जो Basisत्कु आपको 5 कारे अक्या-प्रे टांट से धself ख़गें, जो कि सीम्हें आपको 6 अापको 4 के लगें, वो आपको 5 के ले श। अवजय को पक्ष्यता वोती हैं, नापको 6 के लeग वोग yellow लगें, 9 कर इन